तेजस्वी यादव सरकार पर भ्रष्टाचार और क्राइम को लेकर लगातार हमलावर रहते हैं। सोशल मीडिया पर पोस्ट कर वो आए दिन सीएम nitish kumar से सवाल पूछते रहते हैं, चाहे विदेश में भी रहें, उनका हमला जारी रहता है। इसी कड़ी में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने सीएम नीतीश पर एक बार फिर बड़ा हमला बोला है। इस बार उन्होंने सीएम पर तंज कसते हुए कहा कि उनके बोलने पर अधिकारियों ने पाबंदी लगा रखी है, वो बोल नहीं पाते। उन्होंने सोशल मीडिया एक्स पर पोस्ट कर सीएम से पूछा कि रोजाना टूटते गिरते पुल पुलियों का जिम्मेदार कौन है। तेजस्वी यादव ने पोस्ट में लिखा, नीतीश भाजपा सरकार के भ्रष्टाचार से तंग आकर भागलपुर में पीरपैंती बाकरपुर मुख्य मार्ग पर बने पुल ने जल समाधि ली। पूर्णिया के अमौर में पुल का पहुंच पथ पानी में बहा। बहा हुआ पथ NDA सरकार की नैतिकता खोजने बंगाल की खाड़ी जाएगा। नीतीश सरकार भ्रष्टाचार और सरकारी खजाने की लूट का विश्व कीर्तिमान स्थापित कर रही है। बिहार में प्रतिदिन टूटते गिरते पुल पुलियों का जिम्मेवार कौन? मुख्यमंत्री के बोलने पर अधिकारियों ने पाबंदी लगा रखी है, क्योंकि बोलेंगे तो सभी फंसेंगे। बता दें, इससे पहले भी तेजस्वी यादव ने पोस्ट पर nitish kumar पर हमला बोलते हुए बड़ा आरोप लगाया। तेजस्वी यादव ने सोशल मीडिया एक्स पर पोस्ट कर कहा था कि नेताओं को सरकार के बदनाम होने का डर है, लेकिन nitish kumar को कोई फर्क नहीं है। छोटा बाबू तक सांसद की बात नहीं सुनते, डीएमएसपी की तो बात ही छोड़िए। ये तंज उन्होंने वाल्मीकि नगर से JDU के सांसद सुनील कुशवाहा के वायरल हुए एक वीडियो पर किया था। बता दें कि बीते गुरुवार को बाखरपुर, बाबूपुर, तिलकधारी टोला, मोहनपुर, गोविंदपुर समेत कई गांवों को पीरपैती बाजार और प्रखंड मुख्यालय से जोड़ने वाली मुस्तफापुर चौखंडी का पुलिया टूटकर गंगा में समा गया, जिसका वीडियो भी सामने आया।
करला ओकरा फोन मुंशी के?
हाँ करा गेलो छे, करा
हैं मुंशी करला फोन?
मैं यहीं कर को।
तो करला मुंशी के फोन?
पुल चला गया है, पता नहीं लग रहा है कहाँ गया है पुल फंस के। देखो वहाँ आदमी वो बगल में फंस गया है।
जाने के पहले कि हाँ जरी हाँ समझ तोर समय पानी के लो जरी में है ना तो वहाँ से माल से करला जरिए वजह से
हाँ अब तो रह जा ये तो लोरी के लिए हम बोले है तुम।
हाँ तो हमरा किया गार्ड होने बता के।
अब तो ईंधन लगा देगो हो।
अच्छा, तो ये पुल जो गिरा है पप्पू जी, कैसा फीलिंग हो रहा है, थोड़ा बताइएगा पुल के बारे में।
फूल गेलौं।
ये हमारे चौखंडी का पुल जो था वो गिर चुका है और कुछ आदमी उस तरफ भी फंस गया है।
मन्ना का घेन में झाड़ा कमन के ऊपर।
हाँ हाँ हाँ
इस पुलिया के ध्वस्त होने से अब ना तो पीरपैती बाजार की ओर से और न ही मिर्जा चौकी से इन पंचायतों तक सड़क मार्ग से पहुंचा जा सकता है। बता दें कि आर डब्ल्यू की सड़क पर इस पुलिया को बनाया गया था, जो अब ध्वस्त हो गई है। बरसात के पहले से ही इसकी जर्जर हालत को देखते हुए विभाग द्वारा इस पुल से बड़ी गाड़ियों का परिचालन बंद करा दिया गया था। Bureau report, Punjab Kesari T V.